घर में बच्चे हुए या बड़े हर किसी को डेली ब्रेकफास्ट में कुछ नगुछ नया चाहिए इसी बात को ध्यान में रखते हुए आज आपके साथ शेयर करें एकदम योनिक पहुती टेस्टी हेल्दी नाश्टा रेसिपी जिसे आप बहुत ही आसानी से बना कर त्यार कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक बड़ा बरतन लेना है और इसमें आपको डाल देनी है एक गप सूजी सूजी बारिक मोटी जो भी आपके पास हो आप ले सकते हैं इसमें आप डाल दें आधा चमच नमक और इसमें आप घी या ऊईल कुछ भी डाल सकते हैं मौयन के लिए तो यहाँ पर मैंने एक चमच घी को पिघला कर इसमें डाला है अब इसे बहुत अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है और इसे mix करने के बाद अब आप इसमें डालेंगे पानी और पानी डालकर इसका डो लगाकर त्यार करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाएं बहुत अच्छे से इसे डो लगाकर त्यार करते जाएं तो यहाँ पर जो सूजी है वो थोड़ा जादा पानी लेगी क्योंकि सूजी पानी को सोख लेती है तो यहाँ पर देखिए हमने एक डो लगा कर त्यार कर दिया है बहुत जादा हाड नहीं है डो soft थोड़ा इसलिए लगाया क्योंकि इसे rest पर रखेंगे तो ये थोड़ा hard हो जाएगा सूजी पानी को सोख लेगी इसे ढखकर रख देते हैं 10 मिनट के लिए अब यहां मैंने gas पर एक pan रखा है और इसमें मैंने 2 चम्मच oil डाल दिया है oil को गर्म होने दें और जब oil गर्म हो जाए तो आप इसमें 1 चम्मच जीरा डाल दें और जैसे जीरा तरकने लगे आप इसमें 2 पिंच हींग डाल दीजिए और दोनों चीजों को अच्छे से आप भून लेजिए यह नाश्टा इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आपके घर में यह सब को पसंद आएगा और साथ ही यह बहुत ही healthy भी है नाश्टा यहाँ पर मैंने एक बड़े साइस के प्याज को बारिक कट करके लिया है यह इसमें डाल दिया है और इसे medium flame पर आप थोड़ा भून लेंगे इसे light golden brown होने तक आपको भून ना है तो अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो बिना प्याज के भी नाश्टा त्यार किया जा सकता है यह अब यहाँ मैंने आधा चमबच लैसुन इसमें ढाल दिया है और आधा चमबच अद्रक डाल दिया है अद्रक और लैसुन दोनों को मैंने घिस कर लिया है आप चाहें तो अद्रक लैसुन पेस्ट इसमें ढाल सकते हैं इसे बहुत अच्छे से mix करेंगे और प्याज के साथ ही थोड़ा सा भून लेंगे अब यहाँ पर देखिए हमारा प्याज अद्रक लैसुन सब कुछ भून के हो चुका है तयार तो इसमें जा रहे हैं मसाले आधा चमबच हल्दी पॉडर डाला है आधा चमबच दाल मिर्च पॉडर डाल दिया है आधा चमबच डाल देते हैं धनिया पौडर आधा चमस डाल दिया है चाट मसाला नमक डाल दें स्वाधनुसार एक हरी मिर्च को पारिक कट करके डाल दिया है सबी चीजों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और मसालों को थोड़ा सा भून लेंगे तो गैस का फ्लेम मैंने यहाँ पर मीडियम से थोड़ा कम रखा है और सबी मसालों को बहुत अच्छे से भून लिया है तो मसाले भून कर हो चुके हैं तयार तो यहाँ मैं इसमें डाल रहे हूं मटर एक कप ताजा मटर लिया है और इसे मैंने इसमें डाल दिया है अगर आपके पास फ्रेश मटर ना हूँ तो आप फ्रोजन मटर का इस्तमाल भी कर सकते हैं मटर को बहुत अच्छे से इसमें मिक्स कर दिया है इसे लगातार चलाते हुए एक मिनट के लिए आपको ऐसे ही पका लेना है मतलब ऐसे ही आपको इसे भून लेना है मसाले के साथ और अब आप इसे ठक देंगे गैस का फ्लेम लो रखेंगे और चार-पांच मिनट इसे ऐसे ही छोड़ेंगे अब यहाँ पर मैंने इसे चार से पांच मिनट बाद ओपन किया है और इसे अच्छे से पहले मिक्स कर देते हैं और अब जो मटर है वो सौफ्ट हो गई है तो आपको इसे हलका सा ऐसे दबा देना है मतलब इसे हलका सा मैश कर देना है तो यहाँ पर देखे मतर को हमने मैश कर दिया है और बस अब आपको इस स्टेज पर गैस का फ्लेम कर देना है और इसमें थोड़ा सा बारिक कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है और इसमें डाल दें आप 1 फोर्ट इस्पून आमचूर पाउडर बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे आमचूर पाउडर की जगा आप इसमें थोड़ा सा नीबू करस भी डाल सकते हैं बस इसे अलग बरतन में निकालें और ठंडा करें अब यहाँ पर जो हमने सूजी का डो लगा कर त्यार करा था उसे भी रखे हुए 10 मिनट हो चुके है हमने सॉफ्ट डो लगाया था जिसने पानी को सोक लिया और यह एकदम परफेक्ट हो गया है तो बस इसे एक बर फिर से ऐसे हातों से अच्छे से आपको गूंद लेना है जिससे एकदम स्मूध हो जाए और अब यहाँ पर आपको इस डो से लोईया बना कर त्यार करनी है तो यह देखे इस तरह की लोईया आपको बनानी है जिस तरह आप चपाती बनाते है वैसी लोई बना ले बहुत ज़्यादा बड़ी या बहुत ज़्यादा छोटी लोई नहीं बनानी है अब जो लोई है उसके उपर हलका सा ओईल लगाएं यहाँ आपको सुखाटा नहीं लगाना है और हलका सा ओईल लगाकर अब आप इसे बेल लेंगे आपको इसके एक बड़ी सी चपाती बेल कर त्यार करनी है तो यहां पर आपको इसे थोड़ा पतला ही रखना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है इसे, तो ये देखिए हमने एक बड़ी सी चपाती बिलकर तियार कर ली है, तो अब आपको क्या करना है कोई भी कटोरी या ग्लास लेना है और इस तरीके से गोल गोल ये पूर अब आप इसी तरह पहले सारी पूरिय बनाकर त्यार कर लें और आपने जो मठर का mas upstream बनाकर तियार गे cancel वह को अपको इसके अदर रखना है तो लगवक स you Airbnb से एक चमज के करीभ यह fisherman असके अंदर रखेंगे इस तरीके से और उसके बाद आपको क्या करना है एक cheer pretty पूरी को उठाना है और इस तरह इसके उपर रखना है और इस तरीके से आपको फिंगर से इसे बहुत अच्छे से दबा देना है ये देखे इस तरीके से इसके जो किनारें उन्हें आप आपस में बहुत अच्छे से चिपका देंगे तो ये देखे इसी तरीके से आपको सार जाली चलनी ना हो तो आप इसकी जगह पर नॉर्मल स्टील प्लेट ले सकते हैं इसे ऑईल लगा कर चिकना कर लिया है और जो नाश्टा तियार किया है वह हम इसकी ऊपर इस तरीके से रखेंगे इसे हम स्टीम करने वाले हैं इसे हम फ्राइड नहीं करेंगे बहुत ही और यह देखे, बहुती बड़िया तरीके से फूल चुका है, और एकदम बड़िया तैयार हो चुका है, अब इसे निकालें और इसे ठंडा होने दें, और जब ये नाश्ता ठंडा हो जाए, तो अब आप इसे सर्फ करें, तो मैं आपको इसे कट करके दिखा देती हूँ, य लेकिन मेरे घर सभी इसे ऐसे ही खाना पसंद करते हैं आपको नाश्टा पसंद आया तो लाइक कॉमेंट शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें